हेलो बच्चों,
हेलो बच्चों, बहुत बहुत नमस्कार, स्वागत है आपका iupac के लेक्चर नंबर 4 में। और आज हम साइक्लो कंपाउंड और बेंजीन वाले कंपाउंड का nomenclature सीखेंगे। सभी लोगों को बहुत बड़ा वाला welcome है। शुरू करते हैं कहानी आज की। क्या कह रहे हैं हमसे देख लो जरा, nomenclature ऑफ साइक्लिक कंपाउंड हम पढ़ेंगे। pankaj sir नाम है हमारा, ठीक है। चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको बेसिक रूल समझ में आने चाहिए। अगर आप रूल समझ गए तो कहानी बिल्कुल सिंपल हो जाती है। आप एग्जाम्पल देख के लगा सकते हो आंसर, मतलब आप फटाफट लिख दोगे, है ना। ध्यान से देखना जरा, रूल नंबर 1 पढ़ेंगे। क्या कह रहे हैं रूल नंबर 1 में? कह रहे हैं प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप। पीएफजी का फुल फॉर्म क्या है बेटा? प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप क्या है? प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप कौन से होते हैं ये? Suffix to. Principal functional group आपके बेटा क्या होते हैं? सफिक्स टू होते हैं। जैसे सीओएच हो गया, सीएन हो गया, ओएच हो गया, सीएचओ हो गया, SO3H हो गया। वो जो मैंने टेबल लिखाई थी वही वाली है ना। तो प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप आपको पहले चूज करना है, इसकी प्रायोरिटी ज्यादा है। ये ऑर्डर किसका है बेटा? प्रायोरिटी का ऑर्डर है। किसका है? प्रायोरिटी का, ध्यान रखना। अगला, अगर प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप नहीं है तो तुम जाओगे मल्टीपल बॉन्ड्स पर। मल्टीपल बॉन्ड्स क्या होते हैं? डबल और ट्रिपल बॉन्ड। और आपको यह पता है कि डबल की प्रायोरिटी कब और ट्रिपल की प्रायोरिटी कब हम देते हैं, ठीक है। वो मैंने लास्ट टाइम पे आपको सिखाया था। आपको डबल और ट्रिपल डिसाइड करने पड़ेंगे यहां। प्रिंस, ये मल्टीपल बॉन्ड का मतलब क्या है? Double triple. PFG principal functional group के बाद आपको इसको प्रायोरिटी देनी है। इसके बाद नंबर ऑफ कार्बन को प्रायोरिटी देनी है। मान लो आपके पास रिंग है और आपके पास चेन है, ठीक है, रिंग है और चेन है, तो किसको प्रायोरिटी दोगे? जिसमें नंबर ऑफ कार्बन ज्यादा होंगे, सिंपल सी बात है ना। उसके बाद तुम रिंग को प्रायोरिटी दोगे। अगर नंबर ऑफ कार्बन तुम्हारे सेम है तो तुम रिंग को प्रायोरिटी दोगे। वो मैंने थर्ड पॉइंट में लिख दिया, देखो, if number of carbon atoms are same तो प्रायोरिटी रिंग की ज्यादा होती किससे? चेन से। क्लियर? अब ये रूल नंबर 2 समझना जरा क्या होता है। रूल नंबर 2 में क्या लिखा है पढ़ लेते हैं पहले। क्या? If carbon containing functional groups are directly attached with ring, ध्यान से सुनना, डायरेक्टली अटैच विद रिंग। कैसे directly attach with ring? Then they are taken as a part of ring. इसका मतलब क्या है, ध्यान से सुनना, डायरेक्टली अटैच होना चाहिए। डायरेक्टली अटैच का मतलब क्या है यहां पर? जैसे मान लो मेरे पास एक 3 मेंबर्ड रिंग है, ध्यान से देखना जरा, ठीक है, मेरे पास एक 3 मेंबर्ड रिंग है ऐसी, और यहां मैंने लगा दिया सपोज कोई ग्रुप, सपोज मैंने लगा दिया सीएन, ऐसा लगा दिया, ठीक है, और ये कैसा होना चाहिए? कार्बन कंटेनिंग, तो सीएन में कार्बन होता है, ठीक है, तो कार्बन कंटेनिंग फंक्शनल ग्रुप क्या है? डायरेक्टली रिंग से जुड़ा है। तो आप क्या बोलोगे कि ये फंक्शनल ग्रुप किसका पार्ट है? रिंग का पार्ट है, मतलब नंबरिंग रिंग की करनी है। सिंपल सी बात समझ लो, नंबरिंग रिंग की करनी है, मतलब इसको 1 देंगे, जहां पर ग्रुप जुड़ा है उसी वाले रिंग वाले कार्बन को लेना है, ठीक है। इस पर ग्रुप जुड़ा है तो इसको 1, इसको 2 दे सकते हो और इसको 3। लेकिन अगर तुम्हारी जिंदगी में कभी ऐसा हो जाए, कैसा हो जाए? ऐसा हो जाए, ध्यान से देखना जरा, तो अब तुम रिंग की नंबरिंग नहीं करोगे, अब किसकी नंबरिंग करोगे? यहां से फंक्शनल ग्रुप के कार्बन को काउंट करोगे, मतलब ये वन और ये टू हो जाएगा और ये तुम्हारा सब्स्टिट्यूएंट हो जाएगा। कई पागल लोग इसमें क्या करते पता है, सर ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, पागल हो गए हो क्या, कैसे घूम रहे हो, चेन से घूमते हुए रिंग में आ गए, ऐसी नंबरिंग नहीं होती है ना। तो ऐसा आपको नहीं करना, कैसा करना है, ये वन ये टू और इस पर क्या लगा है, ये ब्रांच, और तीन कार्बन की ब्रांच है लेकिन साइक्लिक है तो इसको साइक्लोप्रोपाइल बोलेंगे ब्रांच में। अगर लीनियर कभी ब्रांच होती है तीन कार्बन की तो प्रोपाइल बोलते हो, अगर रिंग में आ गई तो साइक्लोप्रोपाइल बोलने लगोगे। सिंपल सी बात है, है ना। समझ गए कहानी क्या है? अगर carbon containing functional group direct जुड़ा है तो बेटा किसकी नंबरिंग करते हैं, रिंग की नंबरिंग करते हैं। इसका मतलब, इसका मतलब ये वाला जो तुम्हारा ग्रुप है ये, ये क्या बन जाएगा, सफिक्स। लेकिन जब सीएन सफिक्स बनता है तो इसका आप नाम क्या लिखते हो, नाइट्राइल। लेकिन वो तो बेटा तब लिखते हो ना जब इसका कार्बन काउंट होता है आपका प्रिंसिपल चेन में या मेन चेन में, ठीक है। तो अगर इसका कार्बन काउंट हो ही, हो ही नहीं रहा, देखो अगर होता तो नाइट्राइल लिखते, यहां इसका कार्बन काउंट नहीं हो रहा, आपने नंबरिंग किसकी करी, रिंग की करी। इसका मतलब अब इस टाइप के ग्रुप का कोई और सफिक्स यूज करना पड़ेगा, आप नाइट्राइल यूज नहीं कर सकते। बहुत ध्यान से सुनना मैं क्या बोल रहा हूं। अगर तुम सीएन के कार्बन को काउंट करते तो नाइट्राइल लिखते, यही लिखते ना, लेकिन अगर काउंट नहीं कर रहे हो तो ऐसा कोई सफिक्स अभी तक हमने पढ़ा ही नहीं है। तो अब मैं आपको पढ़ा रहा हूं कि अगर कार्बन कंटेनिंग फंक्शनल ग्रुप आ जाएं और उसका कार्बन काउंट ना हो, जो कि साइक्लिक कंपाउंड में होता है ऐसा, क्योंकि आपको रिंग की नंबरिंग करनी पड़ती है जब वो डायरेक्टली कनेक्टेड रहता है, तो इसके तुम्हें स्पेशल सफिक्स यूज करने पड़ेंगे। अब मैं बताता हूं आपको स्पेशल सफिक्स क्या होते हैं। ये नंबरिंग समझ गए? अगर carbon containing group directly ring से जुड़ा है तो रिंग की नंबरिंग करनी है, मतलब रिंग की नंबरिंग करोगे तो इसको काउंट नहीं कर पाओगे, किसको, इस वाले कार्बन को काउंट नहीं कर पाओगे, और काउंट नहीं कर पाओगे इसका मतलब आपको इसके स्पेशल सफिक्स यूज करने पड़ेंगे। अगर बीच में एक भी कार्बन आ गया, एक भी आ गया, मान लो यहां एक के अलावा दो तीन चार पांच कार्बन भी हो सकते थे, कम से कम एक कार्बन आ गया, किसके बीच में, इस रिंग और इस सीएन के बीच में एक कार्बन आ गया, इसका मतलब बेटा अब आपको नंबरिंग कहां से करनी है, इधर से करनी है। समझ गए कहानी? चलो आगे बढ़ते हैं। अब आपको स्पेशल सफिक्स यूज करने पड़ेंगे, कब, जब आप कार्बन को काउंट नहीं करते हो। तो ये देखो, ये मैंने कार्बन कंटेनिंग फंक्शनल ग्रुप लिख रखे हैं, ठीक है। तो इनके लिए स्पेशल सफिक्स क्या क्या यूज करोगे, सीओएच के लिए यूज करते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड, ध्यान रखना क्या यूज करते हैं बेटा, कार्बोक्सिलिक एसिड। अगर कार्बन काउंट होता है तो ओइक एसिड लेते हैं, ध्यान रखना, कार्बन काउंट होता है तो बेटा ओइक एसिड लेते हैं, अगर कार्बन काउंट नहीं तो कार्बोक्सिलिक एसिड लेना है, ठीक है। सीओआर का लिखोगे आप कार्बोक्सिलेट, अगर कार्बन काउंट नहीं करते हो तो कार्बोक्सिलेट, और अगर करना है तो ओएट लिखते थे। सीओसीएल को लिखेंगे कार्बोनाइल क्लोराइड, कार्बोनाइल क्लोराइड, ध्यान से सुनना क्या लिखते हैं, कार्बोनाइल क्लोराइड। अगर इसको काउंट करते थे तो ऑयल क्लोराइड लिखते थे। CONH2 को लिखेंगे कार्बोक्सामाइड, क्या लिखेंगे, कार्बोक्सामाइड। अगर इसको काउंट करते थे तो अमाइड लिखते थे, नहीं करेंगे तो कार्बोक्सामाइड। सीएन को लिखेंगे बेटा कार्बोनाइट्राइल, क्या, कार्बोनाइट्राइल, क्या लिखेंगे, कार्बोनाइट्राइल। अगर इसको काउंट करते थे तो नाइट्राइल लिखते थे। सीएचओ को लिखेंगे कार्बेल्डिहाइड, क्या, कार्बेल्डिहाइड। और अगर काउंट करते थे तो अल लिखते थे। तो ये वो स्पेशल सफिक्स हैं जब ये कार्बन काउंट नहीं होगा, और ऐसा साइक्लिक कंपाउंड में आपको मिलेगा कब, जब रिंग से डायरेक्टली कनेक्टेड ये फंक्शनल ग्रुप होंगे तो आप रिंग की नंबरिंग करते हो, ठीक है। चलो आगे बढ़े, इसको अच्छे से पॉज करके नोट कर, करते जाओ, है ना, नोट्स बनाते जाओ अपने, अच्छे बनेंगे नोट्स आपके। चलो भाई अब सवाल करेंगे, सवाल से ही हम सीखते हैं, बहुत सारे रूल क्लियर हो जाते हैं, ठीक है। ध्यान से देखना जरा, काफी क्वेश्चन करवाता हूं मैं, आपने देखा होगा ये, क्योंकि क्वेश्चन ही तो है मेन, एग्जाम में तो यही आने। देखो जरा, अब मुझे ये दे रखा है साइक्लिक कंपाउंड और चेन लगा रखी है, बताओ नंबरिंग कहां से करेंगे। अभी मैंने आपको रूल बताया था, देखो क्या रूल था। रूल ये था कि नंबर ऑफ कार्बन सेम तो प्रायोरिटी रिंग की ज्यादा है चेन से। ध्यान से देखना आप, यहां रिंग में तीन कार्बन है, देखो रिंग के कार्बन कौन कौन से मानोगे, एक। रिंग के कार्बन कौन कौन से मानोगे आप, एक ये, दूसरा ये, तीसरा ये, ये तीन कार्बन रिंग में है, ध्यान से देखते जाना। और चेन के कौन से मानोगे, चेन के एक ये, एक ये और एक ये। चेन में ये वाला कार्बन नहीं आएगा, जब भी रिंग वाला कार्बन है तो वो रिंग का ही रहता है, चेन का नहीं आएगा, है ना। तो इसके अलावा जो है वो चेन का कार्बन है। तो यहां भी तीन कार्बन, यहां भी तीन कार्बन, अच्छा तीन तीन कार्बन है, कार्बन सेम है, मतलब किसकी होगी, रिंग की होगी। चलो भाई रिंग की नंबरिंग कर लेते हैं, करवा दो जरा मुझसे नंबरिंग। कहां से करोगे रिंग में, यहां से। क्यों, अगर नंबरिंग इसकी होगी तो ये ब्रांच बन जाएगी तुम्हारी, तो ये वन, इसको टू, इसको थ्री, आप यहां टू यहां थ्री भी दे सकते थे, कोई दिक्कत नहीं। तो ये क्या हो गई बेटा, ब्रांच। कितने कार्बन की, तीन कार्बन की। क्या बोलोगे, प्रोपाइल, ठीक है। तो लिखना है इसको वन प्रोपाइल, वन प्रोपाइल। अब देखना जरा, वन प्रोपाइल लिख दिया, ये क्या है? प्रीफिक्स। अब तुम्हें इसके लिए, इसके लिए प्रीफिक्स वन लिखना पड़ेगा। ये क्या है? प्रीफिक्स टू है। तो मैं आपको थोड़ा सा रूल याद दिलाता हूं जो मैंने आपको पहले बताया था IUPAC स्टार्ट करने से, क्या मतलब IUPAC स्टार्ट करते टाइम बताया था। प्रीफिक्स टू प्लस क्या आता है? प्रीफिक्स वन प्लस क्या आता है? वर्ड रूट प्लस क्या आता है? सफिक्स वन, सफिक्स वन प्लस क्या आता है? सफिक्स टू, यही आता है। तो प्रीफिक्स टू कौन सा होता है? जो आपकी ब्रांचेस होती हैं, ठीक है, वो हो गया। प्रीफिक्स वन साइक्लो बाईसाइक्लो स्पाइरो वगैरह ये जो लगाते हैं। तो अभी अपन साइक्लो पढ़ रहे हैं, तो वन प्रोपाइल के साथ क्या लिखेंगे? वन प्रोपाइल और प्रीफिक्स वन लिखेंगे साइक्लो, और वर्ड रूट लगाएंगे तीन कार्बन का क्या होता है? प्रोप। तो one pro, one propyl cyclo prop, suffix one क्या लगाओगे? सारे कार्बन सिंगल बॉन्डेड है मतलब एन। तो सिंपल सा है बिल्कुल, क्या? वन प्रोपाइल साइक्लोप्रोपेन, सिंपल, बिल्कुल सिंपल है ना। इधर आ जाओ जरा, अब ध्यान से देखना, बहुत ध्यान से। पहले आप क्वेश्चन देख लो, क्वेश्चन में क्या कह रहे हैं? डबल बॉन्ड लगा है और इधर रिंग है, ठीक है, डबल बॉन्ड लगा है और रिंग है। अब मैं आपको रूल याद दिलाता हूं। मल्टीपल बॉन्ड की प्रायोरिटी ज्यादा होती है, मतलब मल्टीपल बॉन्ड की प्रायोरिटी ज्यादा है, तो मतलब क्या है इसका? नंबरिंग आपकी कहां से होगी? मल्टीपल बॉन्ड से। तो ये वन, ये टू और ये थ्री। तो बेटा अब ये तुम्हारी ब्रांच बन गई, अब ये तुम्हारी ब्रांच बन गई, और तीन कार्बन की ब्रांच को क्या बोलोगे? वन पर बोलोगे आप क्या? साइक्लो प्रोपाइल। रिंग में है ना ये तीन कार्बन, रिंग में तीन कार्बन है तो साइक्लोप्रोपाइल, ठीक है। और तीन कार्बन का वर्ड रूट क्या होता है? प्रोप। और डबल बॉन्ड किस पे लगा है? वन पे, तो वन ईन, ऐसे लिखोगे। समझते जाओ बात को, एक एक एग्जाम्पल में मजा आएगा, ठीक। अगला देखो जरा ध्यान से देखना, कार्बन कंटेनिंग फंक्शनल ग्रुप, देखो जरा, carbon containing functional group ring से डायरेक्टली कनेक्टेड है, तो किसकी नंबरिंग करोगे? रिंग की नंबरिंग करोगे, ठीक है। किसकी नंबरिंग करोगे बेटा? रिंग की नंबरिंग करोगे। तो ये आएगा बेटा वन, ये आएगा टू, ये आएगा थ्री। टू पर क्या लगा है? तीन कार्बन की ब्रांच, तो क्या लिखोगे टू पर? टू पर लिखोगे प्रोपाइल, तीन कार्बन की ब्रांच है ना, ये आएगा प्रोपाइल, ठीक है। अब तीन कार्बन का प्रीफिक्स वन के साथ वर्ड रूट लिख दिया करो, मतलब साइक्लो प्रोपेन, साइक्लो प्रोपेन। अब यहां पर जनता द्वारा की जाने वाली सबसे बड़ी गलती, वन ऑइक एसिड लिखने लगते हैं। अरे भाई क्यों? सीओएच का कार्बन काउंट किया क्या? नहीं किया। सीओएच का कार्बन काउंट किया ही नहीं, नहीं किया तो क्या लिखोगे? स्पेशल सफिक्स, तो क्या लिखोगे? Carboxylic acid. तो वन पर क्या आएगा? Carboxylic acid. क्या लिखोगे? Carboxylic acid. और ये ई को ड्रॉप करेंगे क्या? नहीं करेंगे बेटा। क्यों? क्योंकि यहां सी है। क्या है? सी है, है ना, तो इसलिए ये ई ड्रॉप नहीं होगा। समझ गए कहानी इसकी? हाँ चलो भाई नोट करते जाओ फटाफट से, आगे बढ़ रहे हैं। अगला सवाल देखो जरा, रिंग और कार्बन कंटेनिंग फंक्शनल ग्रुप के बीच में कार्बन आ गया, तो अब तुम नंबरिंग किसकी करोगे? इसकी करोगे। तो ये वन आएगा, ये टू आएगा, ये तुम्हारी ब्रांच हो गई। क्या बोलोगे? टू साइक्लोप्रोपाइल। क्या बोलोगे? टू साइक्लोप्रोपाइल। क्या बोलोगे? टू साइक्लोप्रोपाइल। दो कार्बन क्या लिखना है? इथेन, इथेन। अब लिखोगे तुम क्या? वन ऑइक एसिड। दोनों में डिफरेंस समझे? पिछले में कार्बोक्सिलिक एसिड क्यों लिखा था? क्योंकि ये कार्बन काउंट नहीं हुआ था। अब आपने इसको ऑइक एसिड क्यों लिखा? क्योंकि कार्बन को आपने काउंट कर लिया मेन चेन में। और यहां से बेटा ये ई भी ड्रॉप हो जाएगा, क्यों? यहां ओ आ रहा है, ए ई आई ओ यू और वाई, ठीक है, ये आते हैं तो ये ड्रॉप कर देते हैं अपन, है ना। आगे बढ़े, अगला देखो जरा। अब इसमें नंबरिंग कहां से करोगे? इधर से करोगे कि इधर से करोगे? इधर से करोगे तो ई पहले आ रहा है, मतलब इथाइल का ई आएगा ना। इधर से करोगे तो मिथाइल का एम आएगा। बताओ कौन पहले आता है? ई पहले आता है कि एम बाद में आता है? दोनों बातें सही हैं, लेकिन नंबरिंग यहां से नहीं करोगे फिर भी। क्यों? क्योंकि यहां नंबर ऑफ ब्रांच कितनी लगी है? दो, और यहां ब्रांच कितनी है? एक। तो पहले प्रायोरिटी आपको नंबर ऑफ ब्रांच को देनी होती है ना। तो यहां दो ब्रांच, यहां एक ब्रांच। अगर ये नहीं होता, एम ई नहीं होता, एक एम ई नहीं होता, ये और ये होते तो तुम्हारी यहां से नंबरिंग होती। सुन लो जरा, अगर ये नहीं होता तो यहां से नंबरिंग होती, क्यों? फिर तो एक एक ब्रांच रहती ना, तो फिर तुम अल्फाबेटिकल ऑर्डर लगाते। अब यहां दो ब्रांच हैं तो अल्फाबेटिकल ऑर्डर से पहले आपको नंबर ऑफ ब्रांच को प्रेफरेंस देनी पड़ती है। तो नंबर ऑफ ब्रांच दो हैं, तो ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव और ये सिक्स। अब बताना जरा क्या क्या प्रीफिक्स हैं? सारे ही हैं प्रीफिक्स, ठीक। अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लिखते तो अल्फाबेटिकल ऑर्डर में ही है ना। फोर इथाइल, देख लो जरा क्या लिखूंगा, चार पर क्या लगा बेटा? इथाइल। तो four ethyl one comma one dimethyl ठीक है, अब कई लोग क्या करते हैं, सर यहाँ डी आ रहा है, यहाँ ई आ रहा है, इसे ये पहले क्यों नहीं लिखा? अरे बेटा जब तुम्हारे सिंपल सब्स्टिट्यूएंट होते हैं तो उसके नाम से कंपेयर कराते हैं, डाई ट्राई टेट्रा से नहीं कराते, नाम से। मिथाइल का एम, इथाइल का ई, ऐसे देखना आपको, है ना। वन वन डाई मिथाइल और छह कार्बन के लिए साइक्लो हेक्सेन, सारे सिंगल बॉन्ड है, ऐसे लिखना है। समझ रहे हो बात को? ध्यान से समझते जाओ, सब सिखा देंगे। चलो अगला, अगला बताओ। अब देखो एक एक ब्रांच है, तो अब आपको अल्फाबेटिकल ऑर्डर से करना है कि यहाँ से करूँ कि यहाँ से करूँ। इधर मिथॉक्सी, इधर इथाइल, तो बेटा ई पहले आता है, one two three four five six ऐसा, ठीक। तो ये ब्रांच और ये ब्रांच अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लिख दो। बताना जरा, वन पर क्या लगा है? इथाइल। वन पर क्या लगा बेटा? इथाइल। फोर पर मिथॉक्सी, फोर मिथॉक्सी। और, और, और छह कार्बन के लिए क्या लिखते हो? साइक्लो। क्या लिखते हो? साइक्लो हेक्सेन। क्या लिखना है बेटा? हेक्सेन। समझ गए बात को? चलो भाई आगे बढ़े, देखते जाओ आप, एक एक क्वेश्चन अच्छा लगेगा आपको। अगला देखो, साइक्लो वाले अपन ने कर लिए, बोल दो जल्दी से क्या लिखा है ये? IUPAC naming of benzene derivative. कुछ रूल्स होते हैं इसमें जो फॉलो करने होते हैं, पढ़ लेते हैं पहले, फिर मैं आपको एग्जांपल से समझा दूँगा सारी चीजें। क्या है देखो, if organic compound is having one functional group, कितने? One functional group, then common name is retained in IUPAC name. इसका मतलब क्या है, ये कुछ कंपाउंड है, इनका कॉमन नेम होता है, वही हम IUPAC में यूज करते हैं। तो क्या यूज करना है इनको, इसको बोलते हैं फिनॉल। तो हम डायरेक्ट फिनॉल यूज करेंगे इसके लिए IUPAC में, ठीक है। ये कॉमन नेम है इसका, इसी को IUPAC में यूज करेंगे। इसका नाम है एनिलीन। क्या नाम है? एनिलीन। इसका नाम है बेंजोइक एसिड। क्या नाम है? बेंजोइक एसिड, ठीक है, बेंजोइक एसिड। इसका एक और अपन यूज कर सकते हैं क्या, बेंजीन के साथ सीओएच। तो जब तुम नंबरिंग करोगे, तो अभी हमने साइक्लिक में सीखा था ना, ऐसे करोगे अगर डायरेक्टली कनेक्टेड है रिंग से, तो इसके लिए क्या यूज करोगे? कार्बोक्सिलिक एसिड। तो इसको बेंजीन कार्बोक्सिलिक एसिड भी लिख सकते हैं, ठीक है। इसका नाम है बेंजामाइड। वैसे इसको लिख सकते हैं क्या, बेंजीन कार्बोक्सामाइड, स्पेशल सफिक्स वाले में काउंट कर सकते हो इसको, है ना, बेंजामाइड। इसका बेंजीन कार्बेल्डिहाइड या बेंजेल्डिहाइड बोलते हैं इसको, कॉमन नेम बेंजेल्डिहाइड।
इसके लिए बेटा बोलते हैं बेंजोइट या बेंजीन कार्बोक्सिलेट, ठीक है। तो अपन जो लिख रहे हैं बेंजोइट वो यूज करते हैं मैक्सिमम लोग, है ना। ये है बेंजो, मतलब बेंजीन के साथ क्या, कार्बोनाइट्राइल, बेंजीन कार्बोनाइट्राइल या बेंजोनाइट्राइल, कॉमन नेम को IUPAC में लेना है ना, इसका नाम है बेंजोनाइट्राइल, इसका बेंजीन सल्फोनिक एसिड, ठीक है। ये कार्बन कंटेनिंग नहीं है तो अपन ने जितने कार्बन कंटेनिंग थे उसके लिए लिख सकते हैं ना, बेंजीन सल्फोनिक एसिड, समझ गए बात को। तो जो भी कार्बन कंटेनिंग दिख रहे हैं, जैसे ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, तो पीछे जो हमने स्पेशल सफिक्स लिखे वो भी आप यूज कर सकते हो, है ना। जबकि हम यहां पर यही वाले यूज करेंगे, बेंजोइक, बेंजामाइड, बेंजल्डिहाइड, ऐसे ही, है ना। और एग्जांपल देखेंगे तो उसमें अपन कार्बोक्सिलिक एसिड भी यूज करेंगे। मतलब आप सीधा सीधा ये समझो क्या कि अगर आपके पास स्पेशल सफिक्स की चॉइस है, मतलब कार्बन कंटेनिंग है, तो आप उसको भी यूज कर सकते हो इन कॉमन नेम के अलावा, है ना। क्योंकि ये जो कॉमन है ये IUPAC में तो लेने ही है, इसके अलावा एक तरीके से और नाम लिखा जा सकता है, कैसे, जो पीछे साइक्लो कंपाउंड सीखा ना वैसी उसी टाइप से, है ना। चलो आगे बढ़े, मैं आपको एग्जांपल से भी समझा दूंगा इसका ये वाला रूल नंबर वन। चलो अगला पढ़ना, क्या कह रहे हैं, if more than one functional groups are present, मतलब एक से ज्यादा फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है, then numbering is done according to the IUPAC rule जो पहले सीखे। चल तो ये भी IUPAC रहा है, जो पहले अपन ने सीखे वही रूल लगाने, कोई नए रूल यहां पर नहीं है। जैसे अगर मुझे इसमें नंबरिंग करनी है तो कैसे करूंगा, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव और ये सिक्स। आप चाहो तो यहां से वन कर लो, कैसे भी जाओ, आइडेंटिकल है। तो इसके लिए मैं लिखूंगा कोई सब्स्टिट्यूएंट नहीं, ये क्या है तुम्हारे सफिक्स टू है, ठीक है। तो मैं इसका नाम क्या लिखने जा रहा हूं, ध्यान से देखना, सीधे वर्ड रूट से क्या क्या यूज करते हो बेंजीन के लिए, बेंजीन, बेंजीन के लिए बेंजीन यूज करना है, ठीक है। तो बेंजीन क्या लिखोगे, वन कॉमा फोर डाई ऑल, देख लो जरा ध्यान से, आराम से देखो, तसल्ली से सीख के जाना सारा, है ना। बेंजीन हो गई है और वन फोर पर क्या लगा है बेटा, दो OH लगे हैं, दो OH को क्या बोलते हैं, डायोल, डायोल। अब देखना जरा ये वाला, इसको समझना ध्यान से। पहले मैं इसकी नंबरिंग कर रहा हूं, कैसे करूंगा, रिंग से डायरेक्टली कनेक्टेड है, रिंग से डायरेक्टली कनेक्टेड है तो आपको रिंग की नंबरिंग करनी है। तो ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव और ये सिक्स। आप यहां पर वन और यहां पर टू दे सकते थे, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। यहां से चल सकते थे वन टू थ्री फोर, कोई दिक्कत नहीं। और ये क्या हो गए आपके, ये सफिक्स टू हो गए, लेकिन ये स्पेशल सफिक्स टू में आएंगे, क्यों, क्योंकि इनका कार्बन काउंट नहीं हो रहा है, ठीक है। तो इसका नाम हम लिखेंगे बेटा क्या, बेंजीन, क्या लिखेंगे, benzene one comma two di carboxylic acid, di carboxylic एसिड, ये आएगा इसका नाम, डाई कार्बोक्सिलिक एसिड। अब क्यों लिखा मैंने ये? अगर एक ग्रुप होता एक नहीं होता तब तो हम बेंजोइक एसिड लिख सकते थे या बेंजीन कार्बोक्सिलिक एसिड लिख सकते थे, है ना। दो सीओएच के लिए कोई कॉमन नेम यूज नहीं करते अपन, दो सीओएच लगे हैं ना तो इसके लिए कॉमन नेम को IUPAC में नहीं लेते। अगर एक सीओएच होता तो हम उसको बेंजोइक एसिड भी लिख सकते थे और बेंजीन कार्बोक्सिलिक एसिड भी लिख सकते थे। दो सीओएच हैं तो बेंजीन डाई कार्बोक्सिलिक एसिड लिखेंगे, वन टू जो भी नंबर है वो लिखेंगे, लेकिन इसके लिए कोई कॉमन नेम नहीं होता है। क्या बोला मैंने, फिर सुन लो। बेंजीन है उसके ऊपर सीओएच है तो दो नाम है, बेंजीन कार्बोक्सिलिक एसिड या बेंजोइक एसिड, ठीक। बेंजीन है उसके पास दो सीओएच है तो उसका कॉमन नेम कोई यूज नहीं करना, benzene one two di carboxylic acid या वन थ्री या वन फोर, ऐसा जो भी नंबरिंग बने, समझ गए बात को? तो इस तरीके से आपको लिखना है, ठीक है। कई लोग इसमें गलती करने लगते हैं, क्या कई लोग ये बोलते हैं सर एक काम करते हैं, एक को हम सफिक्स मान लें एक को हम प्रीफिक्स मान लें। क्यों मान लें भाई? जब तुमने दोनों को, जब तुमने एक को सफिक्स माना है, सफिक्स टू माना है, तो दूसरे को भी सफिक्स टू ही मानना पड़ेगा क्योंकि आइडेंटिकल है। ऐसा नहीं इसको सफिक्स और इसको प्रीफिक्स मान लिया, टू कार्बोक्सी लिखे जा रहे हैं, ऐसा नहीं करना है ना। जैसा मैंने बताया वैसे ही करना है। आ जाएगी आगे बढ़े, चलो तो अब आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट देखेंगे। क्या कह रहे हैं, rule number three, if hydrocarbon is combination of both, ध्यान से देखना जरा, ध्यान से देखना क्या लिखा है, if hydrocarbon is combination of both open part and ring, ध्यान से पढ़ते जाना, open part and ring, then except ethyl and methyl, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, except ethyl and methyl, in all other cases open part is taken as the main part. सब ऊपर से निकल गया। <laughs> यही हुआ। अब मैं आपको एग्जांपल से समझाता हूं। अगर तुम्हारा, अगर तुम्हारा हाइड्रोकार्बन का मतलब क्या है, ये कंपाउंड जो दिख रहा है आपको बेंजीन के साथ कुछ अल्काइल ग्रुप लगे होंगे, है ना। तो मुझे एक बात बताओ, यहां बेंजीन के साथ क्या लगा है, मिथाइल, ठीक है, यहां बेंजीन के साथ क्या लगा, इथाइल। तो जब मिथाइल और इथाइल लगे होते हैं तो नंबरिंग हम बेंजीन की करते हैं, वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स। क्या लिखोगे इसका नाम बताना जरा, इसका नाम लिखोगे one methyl, one methyl benzene, ठीक है, या मिथाइल बेंजीन भी लिख सकते हो। क्लियर? अगर तुम्हारा इथाइल भी जुड़ा है तब भी तुम ऐसे ही करोगे बेटा, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव और ये सिक्स, ठीक है, तब भी आप ऐसे ही करोगे। अब बताओ अब नाम क्या लिखोगे, वन पर क्या लगा है, इथाइल, तो इसका नाम होगा one ethyl, one ethyl benzene, one ethyl benzene. लेकिन इनके अलावा अगर कोई और आ गया, इनके अलावा अगर कोई और आ गया, इसको थोड़ा करेक्ट कर लो, इसके पांच बॉन्ड बन रहे हैं, यहां से ही हटा दो, है ना, ऐसा ही है ना। इसके अलावा अगर कोई और आ गया, किसके अलावा, मिथाइल और इथाइल के अलावा अगर कोई और आ गया तो उसको मेन पार्ट लेना है। जैसे यहां ध्यान से देखो, ये वन ये टू, ऐसे करोगे नंबरिंग, डबल बॉन्ड को कम नंबर दोगे। अब कई लोग सोचते हैं सर हम यहां से क्यों नहीं कर रहे? अरे भाई जब तुम इसको मेन चेन लोगे तो इसके लिए ये ब्रांच हो जाएगी और ब्रांच को कम नंबर मिलना चाहिए, ठीक है। तो ये क्या बनेगा, ब्रांच। और जब बेंजीन ब्रांच बनती है उसको फिनाइल बोलते हैं ना, तो क्या लिखूंगा, one phenyl ethane, one phenyl ethene या ईथ वन ईन, ठीक है, या इथीन भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। समझे कहानी क्या बोल रहा हूं मैं? जब तुम्हारा बेंजीन पर मिथाइल या इथाइल हुआ तब बेंजीन की नंबरिंग करते हैं। In all other cases methyl ethyl के अलावा कोई भी आ जाए तो तुम्हें उस चेन की नंबरिंग करनी है, फिर बेंजीन तुम्हारा सब्स्टिट्यूएंट बन जाएगा, ब्रांच बन जाएगा, फिनाइल लिखना है, ठीक है। अगला देखो जरा, यहां देखना जरा ध्यान से। अगर मैं यहां नंबरिंग करूं तो बेंजीन के अलावा जो सब्स्टिट्यूएंट है, बेंजीन के अलावा जो ग्रुप लगा है, आप ऐसा बोल लो, इस पर जो ग्रुप लगा है उससे नंबरिंग करेंगे। कैसे? ये वन, ये टू, ये थ्री और ये फोर। मिथाइल और इथाइल में ही बेंजीन की नंबरिंग करनी है। इन ऑल अदर केसेस, यही लिखा था, in all other cases open part को ही हम मेन पार्ट लेके चलेंगे। मतलब ये क्या बन जाएगी तुम्हारी, ये ये बन जाएगी ब्रांच। तो अब क्या लिखोगे इसका नाम, वन, सॉरी टू पर है, टू फिनाइल, टू फिनाइल ब्यूटेन। क्या लिखोगे? टू फिनाइल, चार कार्बन तो ब्यूटेन। बात समझ में आई? बहुत ध्यान से समझना इस चीज को। इधर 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 देखो, जब कभी भी बेंजीन पर मिथाइल या इथाइल हुआ तो बेंजीन की नंबरिंग करनी है। इन ऑल अदर केसेस उसके अलावा कुछ भी आ जाए तो किसकी करनी है? चेन की करनी है। फिर बेंजीन को फिनाइल सब्स्टिट्यूएंट के तौर पे यूज करना है। समझ लो इस बात को, है ना, लोग गलती करते हैं इसमें। चलो आगे बढ़ते हैं, रूल नंबर फोर देखेंगे। रूल नंबर फोर पढ़ो बच्चों, क्या कह रहे हैं इसमें। इसमें कहना है इफ ऑर्गेनिक कंपाउंड, ध्यान से पढ़ना रूल सारे, है ना। If organic compound is having functional group then part having functional group is taken as the main part. अब ये फंक्शनल ग्रुप तुम्हारे सफिक्स क्लास के भी चलेंगे, ये क्लास टेंथ नहीं है, पता चले याद आ जाए तुम्हें अपनी बचपन की बात है। क्लास टेंथ क्लास मतलब ये एक्स मतलब हेलोजन है, NO2 हो गया, NO हो गया, OR हो गया, इस टाइप के जो मैंने आपको लिखवाए थे प्रीफिक्स टू वाले हैं ये सारे। कौन से हैं? प्रीफिक्स टू वाले हैं, है ना। तो अब क्या बोला आपसे कि जिसमें भी फंक्शनल ग्रुप आ रहा है, रिंग में आ रहा होगा तो रिंग से नंबरिंग करेंगे, चेन में आ रहा होगा तो चेन से नंबरिंग करेंगे। बिल्कुल सिंपल सा रूल है, ध्यान से देखना जरा। मुझे बताओ क्लोरीन दिख रहा है आपको चमकता हुआ, बताओ जरा ये किसमें आ रहा है? रिंग में आ रहा है तो रिंग से नंबरिंग करेंगे। ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स, ऐसा करोगे। और इस चार नंबर पर ये कॉम्प्लेक्स सब्स्टिट्यूएंट लगा है, तो आप नंबरिंग यहां से करते हो कॉम्प्लेक्स सब्स्टिट्यूएंट में one dash, two dash, three dash. अब कई लोग ज्यादा होशियार बनते हैं, कहते हैं सर हम इसमें भी लॉन्गेस्ट चेन लेंगे। ना बेटा ना, गलत हो जाएगा। क्यों? जब कभी भी कॉम्प्लेक्स सब्स्टिट्यूएंट आता है तो उसका जो कार्बन है जिससे कनेक्टेड रहता है वहीं से नंबरिंग करते हैं। यहां से कनेक्टेड है ना तो नंबरिंग यहीं से करेंगे। तो वन डैश पर यह ब्रांच लगी है और फोर पर, फोर पर बेटा तुम्हारी ये पूरी ब्रांच लगी है ये। तो इसको कैसे लिखोगे? पहले तो वन क्लोरो आएगा, ठीक है, पहले क्या आएगा? One chloro, alphabetical order follow करेंगे तो वन पर क्या लिखेंगे? क्लोरो। तो वन क्लोरो, उसके बाद फोर नंबर पर क्या लिखेंगे? वन डैश मिथाइल। ध्यान से देखना, चार नंबर पर वन डैश मिथाइल और तीन कार्बन की ब्रांच है ये, मतलब प्रोपाइल। कई लोग यहां प्रोपेन लिखने लगते हैं। प्रोपेन क्यों लिख रहे हो भाई? मेन चेन तो ये है ना, ये तो तुम्हारा सब्स्टिट्यूएंट है। चार नंबर पे ये ब्रांच लगी है और उसमें भी वन डैश की एक ब्रांच है, तो ऐसा लिखेंगे। और क्या लिखोगे? बेंजीन, ठीक है, क्या लिखोगे? बेंजीन। इस तरीके से, समझ गए? इसमें देखो जरा तुम्हारा फंक्शनल ग्रुप कहां आ रहा है, कहां आ रहा है फंक्शनल ग्रुप? यहां आ रहा है, मतलब ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर। तो बेटा ये क्या बन जाएगा तुम्हारा? ये बन जाएगा प्रीफिक्स और इसको फिनाइल लिखते हो, ठीक। तो क्या आएगा? One chloro three phenyl butane. One पर क्लोरो लिखेंगे, थ्री पर क्या लिखेंगे? फिनाइल लिखेंगे, ठीक है, और चार कार्बन मतलब ब्यूटेन लिखेंगे। इस तरीके से लिखना है, समझ गए बात को? मतलब बहुत आराम से आप सीख सकते हो ये चीजें, है ना। रूल बस ध्यान से देखना। आगे बढ़े, चलो भाई क्वेश्चन कर लो, ध्यान से देखना जरा। अब आप मुझे बताओ नंबरिंग कहां से करेंगे? आप पॉज करो, ट्राई करो, खुद से करा करो, फिर आप वापस आया करो तो आपको दिखेगा सही है कि गलत है, तो साथ साथ सीखते भी जाओगे, है ना। चलो भाई, सीएन क्या है बेटा, ओएच क्या है बेटा, बीआर क्या है बेटा, सीएन सफिक्स टू, ओएच भी सफिक्स टू होता है। अब तुम्हें इन दोनों में डिसाइड करना पड़ेगा। ये तो तुम्हारा प्रीफिक्स टू है, ठीक है, तो ये दोनों सफिक्स टू हैं, किसकी प्रायोरिटी ज्यादा, ओएच की कम या सीएन की ज्यादा? दोनों बातें सही हैं, मतलब इसकी प्रायोरिटी ज्यादा तो ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स। अब ये दोनों तुम्हारे प्रीफिक्स में आ चुके हैं, ये दोनों सफिक्स होते हैं, लेकिन इन दोनों में तुम्हें एक प्रिंसिपल सफिक्स लेना होता है। तो ये तुम्हारा जब सफिक्स टू बन जाएगा, क्या बन जाएगा? सफिक्स टू बन जाएगा, तो बेटा ये क्या बन गया? ऑटोमेटिकली प्रीफिक्स टू में आ जाएगा, ठीक है। ये क्या बन गया? ये तो पहले से ही प्रीफिक्स टू था, बन गया क्या? ये पहले से ही प्रीफिक्स टू था, समझ गए बात को, ठीक। तो ये कहानी है। अब तो आप लिख लोगे ना, अल्फाबेटिकल ऑर्डर में बोलेंगे। पांच पर क्या आएगा? ब्रोमो आएगा, ठीक है। तीन पर क्या आएगा?
हाइड्रोक्सी आएगा। क्या आएगा? हाइड्रोक्सी आएगा, ठीक है। अब तुम इसके लिए क्या लिख सकते हो, बेंजीन कार्बोनाइट्राइल लिखो या बेंजोनाइट्राइल लिख सकते हो। तो अपन बेंजोनाइट्राइल लिख रहे हैं, ठीक है। क्या लिख रहे हैं? बेंजोनाइट्राइल, ठीक। कॉमन वाला IUPAC में यूज कर सकते हो ये बेंजोनाइट्राइल। समझ गए कहानी? अगला देखो जरा, कहां पर फंक्शनल ग्रुप आ रहा है, चेन में आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं, यहीं से नंबरिंग करेंगे। यहां लॉन्गेस्ट चेन when का मतलब नहीं है, जहां फंक्शनल ग्रुप आ रहा है वहीं से नंबरिंग करना है। तो आपको ये क्या मिल जाएगा, ये क्या मिल जाएगा, सब्स्टिट्यूएंट, ठीक है। तो जरा इसको लिख देना, अल्फाबेटिकल ऑर्डर क्या आएगा, वन क्लोरो वन फिनाइल, ठीक है, और क्या आएगा, बेंजीन। खत्म काम। ऐसे करना है आपको, बस पढ़ते रहो आप, है ना, देखते जाओ यहां पर क्या चल रहा है, आपको सब सिखा देंगे। अगर तुम्हारा फंक्शनल ग्रुप किसी में भी आ रहा है, चेन में भी या रिंग में भी, तो आपको वहीं से नंबरिंग करनी। फिर तुम्हें यह नहीं देखना कि लॉन्गेस्ट चेन है कि नहीं, उससे मतलब नहीं है। जहां भी फंक्शनल ग्रुप आ रहा है उसको आपको वहीं से ही नंबरिंग करनी है। चेन में आ रहा हो तो चेन की कर देना, रिंग में आ रहा हो तो रिंग में ही कर देना, खत्म काम, ठीक है। यही तो IUPAC है भाई, IUPAC की भी अपनी कहानी है। IUPAC का बहुत खतरनाक चीज है, मतलब है सिंपल, लेकिन अब आ-, अभी आपको पीछे जो लास्ट क्लासेस में रूल सिखाए तो उसमें लॉन्गेस्ट चेन लिया करते थे। अब बोलोगे सर आपने लॉन्गेस्ट क्यों नहीं लिया? रूल अलग अलग वेरी करते हैं इसमें, IUPAC के द्वारा बनाए गए हैं, हमने थोड़ी बनाए। तो रूल वेरी करते हैं अलग अलग कि फंक्शनल ग्रुप अगर आ गया तो तुम्हें फिर लॉन्गेस्ट चेन नहीं देखनी है, ठीक है। आप देखोगे तो यहाँ छह कार्बन आ सकते हैं, यहाँ एक ही आ रहा है तो हमने एक ही लिया है, क्यों? क्योंकि वहां सीएल लगा है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है इस बात का। चलो फिर आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं, प्रैक्टिस कर लेते हैं। ध्यान से देखना जरा। अगर मैं आपसे बोलूं कि बेटा नंबरिंग बता देना जरा, सवाल करते हैं, मजा आएगा आपको। इन तीनों में कहां से नंबरिंग की जाए, अब तुम डिसाइड करो कि इन तीनों में सबसे ज्यादा प्रायोरिटी किसकी है। रूल आपको वही लगाने, बताओ सीएन, ओएच और बीआर में किसकी प्रायोरिटी सबसे ज्यादा है? सीएन की। तो ध्यान से देखना जरा, सीएन की प्रायोरिटी और सीएन किससे जुड़ा है बेटा? सीएन डायरेक्ट जुड़ा है, और डायरेक्ट जुड़ता है तो रिंग की नंबरिंग करते हैं, तो ये आएगा वन, ठीक है। अब ऐसे जाओगे कि ऐसे जाओगे, जब तुमने इसको सफिक्स टू की कैटेगरी में ला दिया है, क्यों? प्रायोरिटी ज्यादा है ना इसकी। अगर ये सफिक्स टू है तो बेटा ये दोनों ऑटोमेटिकली क्या बन जाएंगे? प्रफिक्स टू बन जाएंगे। क्या बन जाएंगे? प्रफिक्स टू बन जाएंगे। और बेटा अगर ये प्रफिक्स टू बन जाएंगे तो बताओ इसका नाम क्या होता है? हाइड्रोक्सी। क्या आता है? एच। इसका नाम ब्रोमो, क्या आता है? बी। अब बताओ बी पहले आता है कि एच बाद में आता है? ए से लेकर जेड तक जो बचपन में आपने सीखा था, बोलो जल्दी से, समझ गया ना? बी पहले आएगा और एच बाद में आता है। चलो भाई, इसका मतलब क्या है? नंबरिंग चलेगी यहां से जाएगी इधर, वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स। ध्यान से देखते जाना, वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स, ठीक है। अब देखना नाम कैसे लिखोगे? अल्फाबेटिकल ऑर्डर में क्या लिखना है? थ्री ब्रोमो, थ्री ब्रोमो, पांच पर क्या आएगा बेटा? हाइड्रोक्सी, फाइव हाइड्रोक्सी। अब देखो जरा, हाइड्रोक्सी, हाइड्रोक्सी, ठीक है। अब क्या लिखोगे? बेंजीन कार्बोनाइट्राइल, ये भी लिख सकते हो, ध्यान सुनना, बेंजीन कार्बोनाइट्राइल ये लिख सकते हो सफिक्स में, या इसका हमने एक कॉमन भी लिखा था कि कॉमन नेम को ही IUPAC लेना, बेंजोनाइट्राइल। तो थ्री ब्रोमो फाइव हाइड्रोक्सी बेंजोनाइट्राइल लिखो, है ना, आजकल ये यूज करने लगे, बेंजोनाइट्राइल लिखो ऐसा, समझ गए? थ्री ब्रोमो फाइव हाइड्रोक्सी बेंजोनाइट्राइल लिखा करेंगे अपन। आप बेंजीन कार्बोनाइट्राइल भी लिख सकते हो, ठीक, समझ गए कहानी? चलो अगला सवाल, अभी मैंने आपको बताया था, यही पहले रूल ये लिखा, ये अगर आपका फंक्शनल ग्रुप चेन में आता है तो चेन से नंबरिंग, रिंग में आता है तो रिंग, रिंग से नंबरिंग। यहां सीएल कहां लगा है? चेन में लगा है, डायरेक्ट नहीं जुड़ा, मतलब चेन की नंबरिंग करेंगे और बेटा चेन में एक ही कार्बन है तो वन लिख देंगे बस, है ना। ये क्या है आपकी ब्रांच, भाई ये ब्रांच बन जाएगी ना अगर ये तुम्हारा मेन चेन हो गई तो। वन फिनाइल और वन क्लोरो, क्या लिखोगे? वन क्लोरो पहले आएगा, सी पहले आएगा, वन क्लोरो और वन फिनाइल, पी बाद में आएगा। अल्फाबेटिकल ऑर्डर लगाते हैं नॉर्मल सब्स्टिट्यूएंट में, कॉम्प्लेक्स सब्स्टिट्यूएंट होता है तो उसको पहले लिखते हैं ना। One chloro one phenyl methane, समझे बात, इस तरीके से, ठीक है। बहुत अच्छे से नोट्स बनाना, सारी चीजें आपको क्लियर हो जाएंगी। चलें आगे, चलो सर आगे बढ़ते हैं, यहां आ जाओ। अब तो भाई हो गया खेल, अब आप देखो एग्जाम्पल देखते जाओ, एंड तक सब सीख जाओगे। देखना सी एच और ओ एच में ये क्या बनेगा, ये क्या बनेगा बेटा? सफिक्स टू, तो ये ऑटोमेटिकली क्या बन जाएगा? प्रीफिक्स टू। खत्म कहानी। क्या लिखोगे देखो, पहले तो नंबरिंग कर लें, सफिक्स टू की प्रायोरिटी ज्यादा होती है, वन, ये टू, थ्री, फोर, फाइव और सिक्स, ठीक है। टू पर क्या लगा है? OH, OH का प्रीफिक्स क्या होता है? हाइड्रोक्सी, टू हाइड्रोक्सी, ठीक है। और इसको लिख सकते हो बेंजीन कार्बेल्डिहाइड या बेंजल्डिहाइड, ठीक है। हम नया वाला लिखेंगे बेंजल्डिहाइड, ठीक है, बहुत सिंपल है। आगे बढ़े, चलो भाई कुछ एग्जाम्पल कर लेते हैं एनसीईआरटी से, है ना। अब आगे के एग्जाम्पल एनसीईआरटी के ही हैं सारे, तो आपने सीख लिया अच्छे से रूल वगैरह सारे। अब अपन यहां से शुरू करते हैं, एनसीईआरटी के एग्जाम्पल लाया हूं मैं, है ना। चलो शुरू करो, साइक्लो कंपाउंड से शुरू कर रहे हैं पहले। वन टू थ्री फोर और फाइव, कोई ब्रांच नहीं, कोई फंक्शनल ग्रुप नहीं, सीधा साइक्लो पेंटेन, कोई दिक्कत नहीं इसमें।
ठीक है, इधर आ जाओ, एक ब्रांच यहाँ लगी है, एक ब्रांच यहाँ लगी है। अगर एक एक ब्रांच लगी होगी तो हमें फिर ये देखना है कि अल्फाबेटिकल ऑर्डर। तो ये क्या है? मिथाइल। मिथाइल में क्या आता है? एम। ये तीन कार्बन क्या? प्रोपाइल। प्रोपाइल में क्या आता है? P. A B C D E F G H I J K L M N O P, तो एम पहले आएगा, है ना। तो ये वन आएगा, ये टू आएगा, ये थ्री बेटा, ये फोर, ये फाइव और ये सिक्स। लिखोगे क्या? One methyl, one methyl three propyl, one methyl three propyl और छह कार्बन के लिए साइक्लो, साइक्लोहेक्सेन, ऐसे one methyl three propyl cyclohexane. ठीक, अब देखना जरा, यहाँ पर बेटा दो ब्रांच आ गई और यहाँ एक ही ब्रांच है, तो हमें ब्रांच को प्रेफरेंस देनी है, नंबर ऑफ ब्रांच को, कि नंबर ऑफ ब्रांच ज्यादा हो। ठीक है, अल्फाबेटिकल ऑर्डर तब लगाते जब ब्रांच सेम हो। बताओ जरा कौन कौन सी ब्रांच है। ये मिथाइल, ये मिथाइल, ये इथाइल। लिखते टाइम आप इथाइल पहले लिखोगे तो क्या लिखोगे? थ्री इथाइल। ठीक है, वन कॉमा वन, दो मिथाइल है तो बेटा क्या लिखोगे? डाई मिथाइल। ध्यान से क्या लिखोगे? Di methyl. अब इसमें डी मत ले लेना, अगर सिंपल ब्रांच होती है तो अल्फाबेटिकल ऑर्डर से मिथाइल का एम और इथाइल का ई कंपेयर कराते हैं। छह कार्बन क्या लिखोगे? साइक्लो हेक्सेन। समझ गया बात को? इस तरीके से लिखना है। क्लियर एकदम? चलो आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपसे क्या कह रहा है? डेराइव द स्ट्रक्चर ऑफ, अरे स्ट्रक्चर बनाना तो हमें आते हैं। देखो कैसे करते हो आप, वर्ड रूट से खेलते हो। कैसे? वर्ड रूट में साइक्लोहेक्स लगा है। क्या लगा है? साइक्लोहेक्स। तो साइक्लोहेक्स मतलब कितने कार्बन? छह कार्बन। वर्ड रूट से खेलना शुरू करना आपको, है ना, छह कार्बन। अब देखो क्या लगा है, ईन लगा है। कितने नंबर पे डबल बॉन्ड है? कुछ नहीं लिखा, मतलब वन पे डबल बॉन्ड मान लेते हैं, मतलब मैं यहाँ डबल बॉन्ड मान लेता हूँ इस जगह, ठीक है, और इसको वन बोल देता हूँ, ठीक। तीन पर नाइट्रो है, तीन पर नाइट्रो है, तो अगर मैंने डबल बॉन्ड में इसको वन दिया तो इसको टू देना पड़ेगा और इसको थ्री देना पड़ेगा, और यहाँ क्या लगा है? नाइट्रो। हो गया काम खत्म। ये चार हो जाएगा, ये पाँच और ये छह, ये आएगा आंसर। समझ रहे हो बात को? आप यहाँ से शुरू करो। साइक्लोहेक्स मतलब छह कार्बन, ईन लिखा है, कोई वहाँ ये नहीं लिखा कि कौन से नंबर पे है, तो कहीं नंबर नहीं लिखा तो वन मानते हैं, तो वन पर ईन हो गया और तीन पे नाइट्रो लगा दिया, खत्म। नंबरिंग ऐसे चलनी है। कई लोग इसमें ऐसी गलती करते हैं कि सर हम इसको वन दें इधर टू दें, अरे भाई डबल बॉन्ड को टच करके नहीं भागना, डबल बॉन्ड को कंप्लीट करना है, समझ रहे हो, टच करके नहीं भागना। चलें आगे, अगला cyclohex two ene one ol. अब ध्यान से देखना जरा, साइक्लोहेक्स मतलब छह कार्बन, ठीक है, टू पर ईन और वन पर ऑल। तो अगर मैं वन पर ऑल लगा दूँ तो OH आ जाएगा, ये वन पर, ये टू हो जाएगा तो टू पर ईन ऐसा आएगा, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव और ये सिक्स। सिंपल भाई, वन पर ऑल लगा दिया और टू पर ईन मतलब डबल बॉन्ड लगा दिया, सिंपल है भाई, इससे आसान कुछ नहीं है आपकी जिंदगी में, ठीक है।
चलो अब आगे बढ़ते हैं। कुछ बेंजीन के डेरिवेटिव ऐसे होते हैं, डेरिवेटिव का मतलब कोई ग्रुप लगा दिया, ऐसे होते हैं कि उनका हम डायरेक्ट नेम यूज कर सकते हैं IUPAC में। जैसे इसको तुम मिथाइल बेंजीन बोलते हो, इसको मिथाइल बेंजीन बोलते हो, इसको आप टॉलुइन यूज कर सकते हो IUPAC में, ठीक है। इसको तुम क्या बोलते हो, मिथॉक्सी बेंजीन, तो इसको हम एनिसोल यूज करेंगे। जो ब्रैकेट में लिखा है ना, ये आप डायरेक्ट IUPAC में यूज कर सकते हो, ये टॉलुइन, ये एनिसोल, ठीक है। देख लो बस एक बार, ये टॉलुइन होता है, सी एस थ्री है, यहां ओ एम ई मतलब ओ सी एस थ्री, तो मिथॉक्सी बेंजीन यानी एनिसोल हम इसको बोलेंगे, एनिसोल यूज करेंगे। सिमिलरली अमीनो बेंजीन, इसके लिए हम क्या यूज करेंगे, ये ब्रैकेट में जो लिखा है एनिलिन, क्या यूज करेंगे, एनिलिन, है ना। और ये क्या होता है आपका नाइट्रोबेंजीन, तो इसके लिए नाइट्रोबेंजीन यूज कर लेंगे, है ना। ये क्या है आपका ब्रोमोबेंजीन, तो इसके लिए ब्रोमोबेंजीन यूज कर लेंगे। मतलब नाम लिख देख लो एक बार बस, है ना, आप नोट्स बना लो तो लिख लो उसमें कि ये ये नाम हम यूज कर सकते हैं। अब जैसे मुझे यहां पर नंबरिंग करनी है, ठीक है, इसका IUPAC नेम लिखना है, ध्यान से देखना, ये वन ये टू ऐसे करोगे आप नंबरिंग, ये थ्री ये फोर ये फाइव ये सिक्स, ठीक है। अब यहां ऐसे जो डबल बॉन्ड बनाए ना इन्होंने, अल्टरनेट डबल, बेटा इसको तुम ऐसे भी बना सकते हो, इन डबल बॉन्ड्स को साइड में बना देता हूं, इन डबल बॉन्ड्स को आप ऐसे भी बना सकते हो, इनको ऐसा ऐसा और ऐसा। बेंजीन में ये जो बॉन्ड है ना, इन बॉन्ड का मतलब होता है अल्टरनेट डबल बॉन्ड, ठीक है। तो आप चाहे तो ऐसे लगाओ या इनको स्विच करके ऐसे लगाओ, आगे हम पढ़ेंगे रेजोनेंस फिनोमेना की वजह से होता है ये। या आपकी इच्छा हो तो ऐसे लिख दो, सारी समस्याओं से दूर जिंदगी की, है ना, गोला लगा दिया करो। गोला लगाने का मतलब क्या है, अल्टरनेट डबल बॉन्ड है, ठीक है। अब आप कैसे भी ले लो। चलो नंबरिंग कर दी, क्या लिखोगे, वन और टू पर क्या है, वन और टू पर क्या है, दो ब्रोमीन है, तो वन कॉमा टू डाई ब्रोमो और क्या लगा है, बेंजीन, ऐसे लिखोगे। अब इसको ऐसा मत करना कि सर हम इतने पार्ट को क्या ले लें, ब्रोमोबेंजीन और टू ब्रोमो ब्रोमोबेंजीन लिख दें, ऐसा नहीं करना है ना, ऐसा नहीं करना आपको। अगर दो सब्स्टिट्यूएंट लगे हैं तो आपको दोनों को काउंट करते हुए चलना है। यहां देखो, यहां क्या लिखोगे, one two three four five six, क्या लिखोगे, वन पर ब्रोमो थ्री पर ब्रोमो, क्या लिखोगे, वन थ्री डाई ब्रोमो, क्या लिखना है बेटा, वन थ्री डाई ब्रोमो और बेंजीन, क्या लिखना है, वन थ्री डाई ब्रोमो बेंजीन। अगला देखना जरा, यहां मैं वन लिखूंगा, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव और ये सिक्स, क्या लिखूंगा, वन फोर डाई ब्रोमो, बेंजीन, खत्म। ऐसे आपको नंबरिंग से चलना है, one two one three one four, समझ गए? चलो आगे बढ़ेंगे, अगला देखना, nomenclature of substituent of benzene compound. अच्छा यही चल रहा है <laughs> ठीक है, नंबरिंग कर लें। अब जरा यहां ध्यान से, बहुत ध्यान से देखना, अब यहां थोड़ा थोड़ा दिक्कत पैदा हो जाती है आपकी जिंदगी में, ध्यान से समझना। नंबरिंग कहां से करेंगे? ये तीनों ही प्रीफिक्स क्लास के सब्स्टिट्यूएंट है ना, प्रीफिक्स क्लास के फंक्शनल ग्रुप है, सब्स्टिट्यूएंट हो या फंक्शनल ग्रुप, ये प्रीफिक्स क्लास के है ना। इसको वन लिखेंगे, ठीक है, क्यों? क्लोरो में सी आता है, इधर नाइट्रो में एन आता है। और ब्रांच को कम नंबर देना है, ब्रांच को कम नंबर देना, पहले तो वो सोचेंगे इसको वन, इसको टू, इसको थ्री, इसको फोर, इसको फाइव और इसको सिक्स। ऐसे जाओगे तो कम नंबर मिलेगा। क्यों? इसको वन मिलेगा, इसको टू मिलेगा और इसको फोर मिलेगा। अगर तुम ऐसा सोचते हो कि सर हम यहां से शुरू करेंगे तो ये वन होता, ये टू, ये थ्री होता, ये फोर, तो वन थ्री फोर मिलता। तो आपको क्या करना, पहले कम नंबर मिलना चाहिए ब्रांच को, उसके बाद फिर अपन अल्फाबेटिकल ऑर्डर देखेंगे। तो वन टू फोर, चलो भाई नाम बता दो, लिखना कैसे अल्फाबेटिकल ऑर्डर के अकॉर्डिंग, बोलना। One chloro, one chloro, two comma four, di nitro, क्या लिखेंगे बेटा? डाई नाइट्रो और बेंजीन, डाई नाइट्रो बेंजीन, ठीक है। अगला देखना जरा, इसमें नंबरिंग करो तो लोएस्ट लोकेंट रूल से सोचना है, मतलब कम नंबर मिलना चाहिए, ठीक। उसके बाद फिर अल्फाबेटिकल ऑर्डर से सोचते हैं अपन, कम नंबर मिलना चाहिए। जैसे अगर मैं यहां से नंबरिंग करूंगा, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव और ये सिक्स, ऐसा आएगा। अगर कोई ऐसा सोचता है, ध्यान से देखना जरा, अगर कोई ऐसा सोचता है कि सर आप हमें एक बात बताइए, तो हम भी बोलेंगे बेटा बोलिए, कि यहां पर हम इसको वन दे देते, इसको टू दे देते, इसको थ्री, इसको फोर, इसको फाइव और इसको सिक्स। अब आप देखो जरा यहां ब्रांच किस किस पर आ रही है। वन पर एक ब्रांच है, टू पर एक ब्रांच है और फाइव पर एक ब्रांच है। अगर मैंने ये नंबरिंग ली तो वन पर है, टू पर है और फोर पर है। कौन जीत गया? कंपेयर करा लो, one one same same, two two same same, ये पांच ये चार, चार जीत गया। ऐसा नहीं बड़ा वाला जीतता है या छोटा वाला जीतता है, लोएस्ट लोकेंट रूल होता है ना। तो ये नहीं करना है। अगर तुम यहां से चलते ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, तो भी गलत होता, वन थ्री फोर आता, वन थ्री फोर, तो वन टू फोर जीत जाएगा ना, है ना। तो ये भी नहीं करना, जो मैंने किया है वही करना है। अब इसका नाम लिख रहा हूं मैं, है ना, ध्यान से देखना। इसका नाम क्या आएगा? Alphabetical order, two chloro One methyl, two chloro one methyl, four nitro, और क्या लिखोगे? बेंजीन, फोर नाइट्रो बेंजीन, ऐसा लिखोगे, ठीक है। तो इस तरीके से आपको चलना है। अब ध्यान से सुनना, बहुत ध्यान से। आप इसका नाम एक उस तरीके से भी लिख सकते हो कि आप क्या करो, जो कॉमन नेम था ना उसी को यूज करो। जैसे मैंने अभी आपको बताया था, ध्यान से देखना, कहां गया, नाइट्रोबेंजीन हो गया, टॉलविन हो गया। अगर ये यूज करना चाहते हो तो भी आप इसके नाम लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। ध्यान से देखना जरा कैसे। अगर मैं आपसे बोलूं कि मैं इतना पार्ट कंसीडर कर रहा हूं, समझना बात को थोड़ी सी, अगर मैं इतना पार्ट कंसीडर कर रहा हूं, ये इतना पार्ट कंसीडर कर रहा हूं, उसको मिथाइल के साथ ले लेता हूं तो क्या बन जाएगा? टॉलविन। तो तुम टॉलविन नाम मान के यहां वन दोगे, फिर यहां टू दोगे, तो टू क्लोरो फोर नाइट्रो टॉलविन, ये भी लिख सकते हो। ध्यान से सुनना, ये भी लिख सकते हो। और क्या लिख सकते हो, और देखो, और तुम इतने पार्ट को, ये इतने पार्ट को नाइट्रो के साथ कंबाइन करके ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स, टू क्लोरो फोर मिथाइल नाइट्रोबेंजीन, ये भी लिख सकते हो, ठीक है। जेई एडवांस 2017 के आसपास ऐसा क्वेश्चन आ चुका है ना, इसलिए मैं बता रहा हूं। आप ये क्लोरोबेंजीन लेकर ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये six, two methyl five nitro chlorobenzene, ऐसा भी लिख सकते हो। मतलब आपकी चॉइस है कि आप क्या-क्या ग्रुप कंसीडर कर सकते हो, ठीक है। एनसीईआरटी में जो मानते हैं, मैंने उसके अकॉर्डिंग आंसर आपको बताया, वो इनको सब्स्टिट्यूएंट मानकर आंसर देते हैं, ठीक है। लेकिन अगर जेई एडवांस में आया तो मल्टीपल चॉइस में क्वेश्चन आएगा, तो आपको फिर वैसे कंसीडर करना पड़ेगा जो मैंने और बताए हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़े, चलिए भाई जे तक हो गया, अब चलते हैं के पर। ध्यान से देखो, इसमें नंबरिंग करेंगे अपन, तो बेटा ये वन लिखेंगे, ये टू लिखेंगे, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव और ये सिक्स। कम नंबर देना है ना, क्योंकि ये क्या प्रीफिक्स क्लास के हैं आपके, O M E, methoxy, C L, prefix class के फंक्शन, क्लोरो, ये क्या है मिथाइल, तो ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स। क्या लिखना ध्यान से देखो जरा, पहले मैं इन सबको प्रीफिक्स मान के लिख रहा हूं जो एनसीईआरटी वाले मान रहे हैं, या एनसीईआरटी में खैर इसका तो ये दिया है कि इसको उन्होंने ग्रुप मान के दिया है, ठीक है। मैं आपको सारे बता देता हूं क्या क्या होंगे। अगर मैं इन सभी को प्रीफिक्स मान के आंसर करूं तो क्या आएगा, टू क्लोरो, चलो एक बार मैं लिख देता हूं, लेकिन ये एनसीईआरटी में नहीं दिया है ना, टू क्लोरो वन मिथॉक्सी, पहले मिथॉक्सी आएगा मिथाइल से, वन मिथॉक्सी, मिथॉक्सी की प्रायोरिटी ज्यादा होगी ना मिथाइल से, फोर मिथाइल, ध्यान से देखना जरा, बहुत ध्यान से, फोर मिथाइल बेंजीन, बहुत ध्यान सुनना, टू क्लोरो मिथॉक्सी कितना है वन, फोर पर क्या मिथाइल और बेंजीन, ठीक है, ये लिख सकते हो, लेकिन उन्होंने ये नहीं दिया है। उन्होंने क्या मान के किया है वो मैं बता देता हूं। इतने पार्ट को, इतने पार्ट को कंसीडर किया है इसके साथ, मतलब इतने पार्ट को उन्होंने माना है, मतलब ये रिंग को इसके साथ कंसीडर किया है, तो क्या लिखोगे इसको, एनिसोल। क्या लिखोगे, एनिसोल लिखोगे। तो क्या नाम लिखोगे, टू क्लोरो फोर मिथाइल, ये सही नाम जो दिया हुआ वो लिख रहा हूं, टू क्लोरो फोर मिथाइल एनिसोल, ठीक है, ऐसा टू क्लोरो फोर मिथाइल एनिसोल माना है। अगर ऐसा नहीं करते, ध्यान से सुनना जरा, इसके बहुत सारे नाम हो सकते हैं ना, अगर तुम्हारी इच्छा ऐसा नहीं लेना है, हमें टॉलविन को कंसीडर करना है कॉमन नेम में, मतलब कॉमन वाला IUPAC लेना है, तो अगर तुम रिंग के साथ इसको लेते हो तो ये टॉलविन हो जाएगा, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स, मतलब three chloro four methoxy toluene, three chloro four methoxy toluene, ये एक नाम हो सकता है इसका, ठीक है। ये मैं हटा रहा हूं क्योंकि ये एनसीईआरटी में नहीं दिया है, लेकिन ये पॉसिबल है इसका नाम, ठीक है। या तुम क्लोरोबेंजीन को ले लो, या तुम क्लोरोबेंजीन को ले लो ऐसे, ये मिथाइल है ना, अगर तुमने इसको लिया तो ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव और ये six, two methoxy five methyl chlorobenzene, ऐसे भी लिख सकते हो, है ना। तो ये मैंने और आपको एडिशनल पॉइंट्स बता दिए हैं, क्योंकि ऐसा क्वेश्चन एक बार जेई एडवांस में आ चुका है, इसलिए मैंने बता दिए हैं, ठीक है। फोर क्या था यहां पे, मिथाइल था, ठीक। अगला देखना जरा, नंबरिंग बताओ जरा कहां से करोगे, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव और ये सिक्स, कम नंबर मिल रहा है ना, ये वन, ये टू और ये फोर, ये सारे आपके फंक्शनल ग्रुप हैं। लेकिन ये जो एन एच टू है ये प्रीफिक्स क्लास का फंक्शनल ग्रुप नहीं है, ये सफिक्स क्लास का फंक्शनल ग्रुप है। किसका, सफिक्स क्लास का। ये आपके C H three functional group नहीं है, ये ब्रांच है, ध्यान से सुनना। ये बेटा तुम्हारी ब्रांच है और फंक्शनल ग्रुप ये है, लेकिन ये सफिक्स क्लास का है। तो तुम क्या करो, इसको, इसको, किसको, इसको इसके साथ इंक्लूड करके नंबरिंग कर रहे हैं अपन, मतलब यहीं से ही नंबरिंग होगी, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स। क्या लिखोगे, फोर पर इथाइल, ध्यान से देखना, फोर पर इथाइल और टू पर क्या आएगा, मिथाइल।
और इसको क्या लिखते हो? एनिलीन। तो तुम्हें इसका यही नाम लिखना पड़ेगा। क्यों? सफिक्स क्लास में आ गया ये। किसमें आ गया? सफिक्स क्लास में आ गया। ठीक है, तो ये ध्यान रखना, आप ऐसे लिखोगे। समझ गए कहानी? ये वाले क्या थे? प्रीफिक्स क्लास में थे, तो इनका अपन ने कॉमन भी लिख सकते हो और ये प्रीफिक्स क्लास वाले सब्स्टिट्यूएंट मान के भी लिख सकते हो इनको, है ना। जैसे ये हो गया, ये वाला हो गया, ये वाला हो गया, ये प्रीफिक्स क्लास के ग्रुप हैं और ये बेंजीन में कॉमन नेम की तरह भी यूज होते हैं, मतलब कॉमन नेम होते हैं वो IUPAC की तरह भी यूज कर लेते हैं अपन। चलो ये हो गया था, इधर आ जाओ, ये बताना OH क्या है तुम्हारा? OH तुम्हारा सफिक्स क्लास का फंक्शनल ग्रुप है। जो देखो मैं ये बोल रहा हूं ना सफिक्स क्लास प्रीफिक्स क्लास, ये क्या है? जो मैंने आपको स्टार्टिंग में प्रीफिक्सेस लिखाए थे वो वाले प्रीफिक्स क्लास के फंक्शनल ग्रुप, जैसे NO2, मिथॉक्सी हो गया, हेलोजन्स हो गए, ये हो गए। और सफिक्स क्लास के कौन से? जो हम प्रायोरिटी में हमने पढ़ा था, प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप की प्रायोरिटी पढ़ी थी, COH हो गया, OH हो गया, NH2, CN, ester, sulphonic acid, ये सारे वो सफिक्स क्लास के होते हैं ना। तो OH किसमें आता है? सफिक्स क्लास में आता है, तो तुम इस पूरे को कंसीडर करोगे एक साथ। और जब इस पूरे को बेटा कंसीडर करोगे तो यहां से नंबरिंग करोगे, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव और ये सिक्स। नंबरिंग तुम्हें यहीं से ही करनी है, क्यों? क्योंकि तभी तुम इसको फिनॉल बोल पाओगे, है ना। तो क्या आएगा? Three comma four dimethyl, dimethyl और क्या लिखोगे? फिनॉल लिखोगे। ऐसे चलना है आपको, ठीक है। चलें आगे। इसको तुम प्रीफिक्स नहीं मान सकते, ध्यान से सुनना। अब तुम ये मत करना सर हम इसको प्रीफिक्स मान के कर लेना। अगर ये सफिक्स क्लास का फंक्शनल ग्रुप है तो तुम्हें सफिक्स की तरह ही ट्रीट करना है, उसको प्रीफिक्स नहीं बनाना है। प्रीफिक्स तो तब बनाते जब इससे कोई बड़ा वाला प्रायोरिटी का लगाते, तब ये प्रीफिक्स बनता। समझना बात को जो मैं बोल रहा हूं, है ना, बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है आज का। अगर तुम्हारा एक ही फंक्शनल ग्रुप है और वो सफिक्स क्लास से बिलोंग कर रहा है तो उसका नाम तुम्हें डायरेक्ट ही लिखना है जो होता है। वो जो कहानी मैं बता रहा था, एक कंपाउंड के दो दो तीन तीन नाम आ रहे थे, वो कहां पर आएंगे? वो बेटा तुम्हारे तब आएंगे जब तुम प्रीफिक्स क्लास के फंक्शनल ग्रुप के साथ खेलोगे, जैसे OME हो गया, ठीक है, हेलोजन हो गए, NO2 हो गए, ये सब। चलो आगे बढ़ते हैं। Write the structure formula for, अब ये एक नई चीज मैं आपको सिखाने जा रहा हूं, ये ओ पी इनका मतलब क्या होता है। देखो ओ का मतलब होता है बेटा ऑर्थो, इसको बोलते हैं क्या? ऑर्थो। पी का मतलब होता है पैरा, क्या होता है बेटा? पैरा। ऑर्थो पैरा मेटा ये पोजीशन होती है, ध्यान से देखना मैं आपको बताता हूं। अगर बेंजीन पर, ध्यान से देखना, अगर बेंजीन पर कोई ग्रुप लगा है जी, कोई भी ग्रुप मैंने लगा दिया जी, तो इस जी ग्रुप के रेस्पेक्ट में एक पोजीशन ये, इसको बोलते हैं ऑर्थो, एक पोजीशन ये, इसको बोलते हैं ऑर्थो, मतलब ये कार्बन, इन कार्बन वाली पोजीशन का नाम ऑर्थो है। इसको बोलते हैं बेटा मेटा, ये वाली पोजीशन होती है मेटा और ये वाली पोजीशन होती है पैरा। मतलब बेंजीन पर लगे हुए ग्रुप के रेस्पेक्ट में दो ऑर्थो, दो मेटा और एक पैरा पोजीशन होती है। तो अब देखना जरा ध्यान से यहां क्या लिखा है। अब आप मुझे जरा बताओ, ऑर्थो इथाइल एनिसोल, एनिसोल हम जानते हैं क्या होता है, बेंजीन पर OCH3 लगाने से ये एनिसोल बन जाता है। अब इस ग्रुप के रेस्पेक्ट में ये पोजीशन ऑर्थो, ये पोजीशन ऑर्थो, ये वाली मेटा, ये वाली मेटा, ये वाली पैरा, ऐसा होता है। ठीक है, तो आपसे क्या पूछा, ऑर्थो पे इथाइल लगा दो, मतलब ये सारे हटाकर यहां पर क्या लगा दूं, इथाइल मतलब सी टू एच फाइव, ये बनेगा स्ट्रक्चर। अगला बताओ, पैरानाइट्रो एनिलीन, बेटा एनिलीन बताना क्या होता है, बेंजीन पर क्या लगाना है, NH2 लगाना है। ठीक, पैरा पर नाइट्रो है तो पैरा पोजीशन इसके ये वाली होती है, खत्म काम। दो ऑर्थो, दो मेटा, एक पैरा, सिंपल। चलें आगे, समझ गए कहानी। अगला, write the structure formula for, इनके लिख दो फटाफट से, क्या है इसमें देखो, कहां से शुरू करोगे, पेंटेन से। पेंटेन कितने, पांच कार्बन, वन पर फिनाइल लगा है, वन पर क्या लगाया है, फिनाइल, तो यहां लगा दूं मैं क्या, फिनाइल मतलब पीएच, बेंजीन वाली रिंग। टू थ्री डाइब्रोमो, ये वन बोल रहा हूं, ये टू और ये थ्री, तो यहां बी आर और यहां बी आर, सिंपल, बिल्कुल आसान। अगला, four ethyl one fluoro two nitro benzene, तो बेंजीन लिखेंगे, क्या लिखेंगे, बेंजीन लिखेंगे। ठीक है, क्या लगाना है, फोर पर इथाइल, वन पर फ्लोरो, टू पर नाइट्रो। ठीक है, वन अगर मैं ये मान लेता हूं तो यहां फ्लोरो, वन पर फ्लोरो, इसको टू मान लो, इस पर नाइट्रो, ये थ्री और ये फोर क्या हो गया, इथाइल, हो गया काम, सिंपल है ना। आगे बढ़े, लिखते भी जाओ साथ साथ, है ना। Identify the functional group in the following compound, इनमें मुझे फंक्शनल ग्रुप बता दो कौन कौन से, ध्यान से देखना जरा, बहुत ध्यान से। इसको बोलते हो एल्डिहाइड, क्या बोलते हो, एल्डिहाइड। इसको बोलते हो ईथर, ये फंक्शनल ग्रुप होते हैं। ये प्रीफिक्स क्लास का फंक्शनल ग्रुप है, ये सफिक्स क्लास का फंक्शनल ग्रुप है, ये भी सफिक्स क्लास का फंक्शनल ग्रुप है। इसको क्या बोलते हो, एल्कोहल। तो इसका आंसर कितना है, नंबर ऑफ फंक्शनल ग्रुप पूछे थे, अच्छा आइडेंटिफाई बोला था, तो एक ये एक ये एक ये, तीन आएंगे। ठीक है, अगला देखो, ये तुम्हारा सफिक्स क्लास का फंक्शनल ग्रुप क्या बोलते हो, अमीन है, ये क्या है, अमीन है। अच्छा ये एल्कोहल नहीं, इसको तुम ऐसा बोलो फिनोलिक ग्रुप, क्योंकि ये बेंजीन से जुड़ा है ना, तो एल्कोहल सही नहीं लगेगा यहां पे, इसको तुम बोलोगे फिनोलिक OH, इसको बोलोगे फिनोलिक OH, ठीक है, क्यों? क्योंकि मैंने आपको बताया था डिग्री डिग्री सिखा रहे थे, ये अल्कोहल की कैटेगरी में नहीं आएगा, ये फिनोलिक कैटेगरी आएगा, ये तुम्हारा ईथर आएगा। इसको भी लिखना चाहो तो फिनोलिक ईथर लिख सकते हो। फिनोलिक का मतलब फिनाइल रिंग से जुड़ा है, फिनोलिक ईथर मतलब फिनाइल रिंग से जुड़ा है, फिनोलिक अल्कोहल मतलब फिनाइल रिंग से जुड़ा है, ऐसा। एल्डिहाइड ही लिख दो इसको, क्या फिनोलिक एल्डिहाइड लिखोगे, है ना। ये अमीन होता है। ये देखना जरा यहां पर, ये इसको बोलते हैं एस्टर, क्या बोलते हैं? एस्टर। और ये जो एन दिख रहा है ये तुम्हारी थ्री डिग्री अमीन, गौर से देखो इसे, अरे बेटा गौर से देखो, सी टू एच फाइव का होल ट्वाइस, मतलब यहां पर भी एक इथाइल लगा होगा और यहां पर भी एक इथाइल लगा होगा, ऐसा। तो इस नाइट्रोजन की डिग्री थ्री हो जाएगी, है ना। समझ गए कहानी? दो इथाइल लगे ना इस पर, इस नाइट्रोजन पे, और यहां से कार्बन जुड़ा तो three degree amine, three degree amine functional group में ही आता है ना। इधर देखो जरा एनओ टू ये, और ध्यान से देखो ये जो दिख रहा है सी डबल सी, भाई साहब अल्कीन और अल्काइन फंक्शनल ग्रुप में आते हैं, ध्यान रखना। तो ये ये कि बेंजीन नहीं आता, अल्कीन और अल्काइन फंक्शनल ग्रुप में आते हैं। तो एक तो NO2 हो गया और एक अल्कीन हो गया, ध्यान रखना ये बात बहुत इंपॉर्टेंट लिख रहा हूं, एम आई स्टार। क्या अल्कीन जो होते हैं, अल्कीन ये भी फंक्शनल ग्रुप बोलते हैं इनको, ठीक है, और अल्काइन को भी फंक्शनल ग्रुप बोलते हैं। ध्यान रखिएगा ये बात जो मैं आपसे कहना चाह रहा हूं आज, अल्कीन को भी फंक्शनल ग्रुप बोलते हैं और अल्काइन को भी। तो कभी फंक्शनल ग्रुप में काउंट करने के बाद तो करेंगे इसको, है ना। समझ गए कहानी? चलो आगे बढ़े। अरे भाई साहब अब आ गए pankaj sir स्पेशल पे। पॉज करो, ट्राई करो और बताओ जरा, क्या करो, पॉज करो, ट्राई करो और बताओ, जल्दी से बता दो फटाफट से, ठीक है। पॉज करके आओगे, ट्राई करके आओगे तो हम यहीं मिलेंगे। वन टू थ्री फोर फाइव शुरू। देखो ध्यान से देखना जरा, ये मेरे पास एक साइक्लो कंपाउंड है और उसमें ये लगा है एस्टर, बोलूंगा इसको, क्या बोलूंगा, एस्टर। क्या लगा बेटा, एस्टर। और ये लगा है एल्डिहाइड। किसकी प्रायोरिटी ज्यादा होती है, ये डबल बॉन्ड भी लगा है ना, ये क्या है, डबल बॉन्ड। किसकी प्रायोरिटी ज्यादा होती है, सफिक्स टू। कौन कौन है सफिक्स टू, ये है और ये है, ये सफिक्स टू नहीं है, इसको हटा देते हैं, ठीक है, ये ये सफिक्स टू है। अब इन दोनों सफिक्स टू में किसकी प्रायोरिटी ज्यादा होती है, एस्टर की, तो ये हटा देते हैं। अच्छा ये भी हट गया क्या, हम्म, ये हटा देते हैं अपन, ठीक। अब इन दोनों में इसकी प्रायोरिटी ज्यादा तो ये हटा देते हैं, मतलब ये क्या बन जाएगा तुम्हारा, अरे ये क्यों हट गया, ये क्या बन जाएगा तुम्हारा प्रफिक्स, क्या बन जाएगा बेटा, प्रफिक्स टू बन जाएगा। अब ये इसके सामने ये दोनों सफिक्स टू होते हैं, लेकिन C O O E T ester के सामने एल्डिहाइड क्या बन जाता है, प्रफिक्स बन जाएगा, ठीक है, ये बन जाएगा प्रफिक्स टू। अच्छा ये क्या है तुम्हारा, सफिक्स वन है, ये क्या है, ये सफिक्स वन है, ठीक है। तो ये है तुम्हारा सफिक्स टू। अब ध्यान से देख लो, ये है सफिक्स टू, ठीक, ये प्रफिक्स और ये सफिक्स वन। अब आप जानते हो कैसे लिखना है। चलो अब इसकी हम नंबरिंग करेंगे। इसको मैं यहां से बना देता हूं ताकि आपको ये लिखा हुआ मिले। यहां पे ये कंपाउंड कुछ ऐसा है। अब देखना जरा ध्यान से, एस्टर में क्या करते हैं, एस्टर, एस्टर में जो भी यहां पर ग्रुप लगा होता है ऑक्सीजन से कनेक्टेड, कौन सा, ऑक्सीजन से कनेक्टेड ग्रुप को एस्टर में सबसे पहले लिख देते हैं, किसी की परवाह नहीं। एस्टर में जो उधर वाला ऑक्सीजन से जुड़ा अल्काइल ग्रुप है वो पहले लिख देंगे, इथाइल, मिथाइल, प्रोपाइल, ब्यूटाइल सब पहले लिख देंगे। अब हम नंबरिंग करेंगे यहां से, देखो इस कार्बन से डायरेक्टली कनेक्टेड कार्बन है, कार्बन कंटेनिंग फंक्शनल ग्रुप है, तो हमें नंबरिंग किसकी करनी है, इसकी, तो इसको लिखोगे वन। अब इसको वन लिखा, अब टू किसको दोगे बेटा, ये तुम्हारा प्रफिक्स बन गया, प्रफिक्स से ज्यादा प्रायोरिटी सफिक्स वन की होती है, तो तुम्हें ऊपर जाना पड़ेगा। ये समझे बात को, इसलिए तो pankaj sir स्पेशल है ये। देखो ध्यान से, अगर तुमने इन दोनों में डिसाइड किया तो ये प्रफिक्स था बेटा, ये सफिक्स है, ये सफिक्स वन है, ये सफिक्स टू है, तो पहले तुम सफिक्स टू को प्रायोरिटी दोगे, और रिंग से डायरेक्टली कनेक्टेड कभी कार्बन कंटेनिंग होता है तो हम रिंग की नंबरिंग करते हैं। अब इस पर तुम आओगे तो यहां वन दे दोगे, अब यहां फंस जाओगे कि कहां जाना है, नीचे जाना है कि ऊपर जाना है। मैक्सिमम जनता नीचे जाती, क्यों? वो ये बोलते हैं सर सीएचओ की प्रायोरिटी डबल बॉन्ड से ज्यादा होती है, पागल हो गए हो क्या? सीएचओ तुम्हारा प्रफिक्स बन गया, किसके सामने, इसके सामने, तो प्रफिक्स की प्रायोरिटी कम, सफिक्स वन की ज्यादा होगी। समझ गए बात? ऐसा होता है, यहां ये गलती मत करना है ना। तो इथाइल लिखने के बाद अब आ जाओ आप पूरे कंपाउंड की नंबर, यहां पर नेम लिखते हैं। पांच पर क्या लगा है, अगर सीएचओ को काउंट नहीं करते हो तो मैंने आपको बताया था फॉर्माइल लिखना है। अगर सीएचओ का कार्बन काउंट नहीं करते हो तो प्रफिक्स में फॉर्माइल लिखते हैं, ठीक है। तो फाइव फॉर्माइल काउंट करने पर ऑक्सो लिखते थे, है ना। फाइव फॉर्माइल, ये काउंट नहीं हो रहा है, ये कार्बन काउंट नहीं हो रहा, तो फाइव फॉर्माइल, ठीक है। अब आ जाओ आप, कितने कार्बन है, पांच। साइक्लो pent, cyclo pent, ध्यान से देखना, साइक्लोपेंट, दो पर डबल लगा है, क्या लिखूंगा, टू इन, साइक्लोपेंट टू इन, और सी ओ ओ आर मतलब एस्टर है, उसका कार्बन काउंट नहीं हो रहा है तो स्पेशल सफिक्स यूज होंगे क्या, कार्बोक्सिलेट। कितने पर, वन पर, तो वन कार्बोक्सिलेट। समझ गए बात को, ठीक है, क्लियर है बिल्कुल। तो बहुत बढ़िया सवाल था ये, इसमें बहुत गलती करते हैं लोग। पहले, पहली गलती कहां होती है, यहां पर मैं गलतियां बताता हूं आपको क्या क्या करते हैं गलती, जो मैंने अपने इतने सालों के एक्सपीरियंस से देखा है। सबसे पहले लोग यहां वन देते हैं, सबसे बड़ी गलती, ठीक है। आपको रिंग की नंबरिंग करनी है, इसकी नहीं करनी, ठीक, क्योंकि ये डायरेक्टली कनेक्टेड है। तो वन तो सबसे पहले तुम्हारा यहां आएगा, ठीक है, पहली गलती दूर। रिंग से directly connected carbon containing functional group होता है तो ये, तो ये आ गया आपका वन, ठीक है। अब दूसरी गलती क्या करते हैं लोग, नीचे आने लगते हैं। क्यों? ये सोचते हैं कि C H O functional group है, ये डबल है, इसकी ज्यादा होती प्रायोरिटी ना, इसके सामने ये है ना, अगर ये नहीं होता तो तुम कर सकते थे वो, है ना। तो ये है मतलब ये प्रीफिक्स है, तो ये क्या आएगा आपका, ये आपका टू यहां नहीं आएगा, टू कहां आएगा आपका ऊपर, ठीक है। तो ये गलतियां लोग करते हैं जो आपको नहीं करनी है। और एस्टर में ध्यान रखना, जो भी यहां अल्काइल ग्रुप लगा है उसको तुम पहले लिख दोगे, अल्काइल ग्रुप को बेटा पहले लिख दोगे, फिर आप जैसी नेमिंग लिखते हो जो मैंने अभी तक आपको सिखाई है वो करना है आपको। समझ गए बात? अब मैं आपको एक होमवर्क दे देता हूं, ठीक है, तो आपको अच्छा लगेगा। आप बताना मुझे क्या आंसर आया, इसका आप आंसर बताना मुझे, ये होमवर्क है आपके लिए, ठीक है। समझ गए कहानी? चलो तो अब मैं आपको थोड़ा सा रिवाइज करा देता हूं क्या क्या हमने पढ़ा, तो आपको अच्छा लगेगा। सबसे पहले हमने आपका welcome किया था, ठीक है, ये अपना चैप्टर शुरू हो रहा था यहां से, वो चैप्टर नहीं टॉपिक शुरू हो रहा था। साइक्लो कंपाउंड के हमने बेसिक रूल पढ़े, ठीक है। साइक्लो कंपाउंड की नंबरिंग आपको कैसे करनी है, प्रिंसिपल फंक्शन ग्रुप को पहले प्रायोरिटी देंगे, फिर मल्टीपल बॉन्ड, फिर नंबर ऑफ कार्बन, फिर रिंग। अगर कार्बन सेम है तो रिंग को देना है। सेकंड रूल ये कह रहा था कि रिंग से अगर डायरेक्टली कनेक्टेड कार्बन कंटेनिंग वाला है तो तुम्हें इसको काउंट नहीं करना, रिंग को काउंट करना है, रिंग की नंबरिंग करनी है। और अगर तुम्हारा ऐसा हो जाता है कि बीच में एक आध कार्बन आ गया, एक आ जाए, दो आ जाए, तीन आ जाए, दस आ जाए, बीच में अगर आ गया तो तुम्हें फिर इसकी नंबरिंग करनी पड़ेगी, ये कार्बन काउंट करना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा, इसके हमने नाम नहीं लिखे थे, अब आप बता सकते हो नाम इसके, ठीक है, मुझे बताना इसे कमेंट में इसके नाम क्या आएंगे, ठीक है, मैं बता दूंगा, नहीं चलो पहले तुम लोग बताना, फिर नेक्स्ट टाइम पे बताऊंगा, ओके। चलो फिर मैंने आपको यह बताया कि अगर कार्बन काउंट नहीं होता है तो स्पेशल सफिक्स क्या क्या यूज करते हैं। ये सारे कार्बन कंटेनिंग फंक्शनल ग्रुप हैं, ये तभी काउंट नहीं होंगे जब तुम्हारा रिंग सिस्टम आ रहा होगा, बेंजीन के ऊपर लगे हों या साइक्लोएल्केन के ऊपर लगे हों, ठीक है। यहां से अपन ने क्वेश्चन की प्रैक्टिस करी, आई होप आपको समझ में आए होंगे ये क्वेश्चन, ये वाले हो गए। फिर अपन चले गए बेंजीन डेरिवेटिव में, जो अपना कॉमन नेम वाले होते हैं उसको IUPAC में यूज कर सकते हैं, ठीक है। एक से ज्यादा अगर आ गए तो किस तरीके से नंबरिंग करनी है वो भी सिखाया मैंने। अगर तुम्हारा मिथाइल इथाइल होता है तो बेंजीन की नंबरिंग होती है, और उसके अलावा सभी केसेस में किसकी होती है, चेन की होती है। फिर तुम्हारा बेंजीन क्या बन जाता है, फिनाइल ग्रुप, है ना, प्रीफिक्स बन जाएगा। फिर मैंने आपको यहां पर यह बताया कि कॉम्प्लेक्स सब्स्टिट्यूएंट होता है, ठीक है, तो उसको अपन पहले लिखते हैं, और यह बताया था कि नंबरिंग कहां से करनी है। अगर तुम्हारा फंक्शनल ग्रुप, अगर तुम्हारा फंक्शनल ग्रुप रिंग में है तो रिंग से करो, चेन में है तो चेन से करो, ठीक है। उसके बाद हम चले गए एग्जाम्पल कुछ डिस्कस किए हमने, ठीक है, समझ में आ गया था आपको ये, ये भी एक एग्जाम्पल डिस्कस किया था हमने। फिर हमने कुछ एनसीईआरटी के क्वेश्चन लिए थे, ये भी एनसीईआरटी का ही क्वेश्चन है, ये भी उसका ही का ही है, ठीक है। ये कुछ कॉमन नेम को आप IUPAC में यूज करते हो, जैसे टॉलुइन, एनिसोल, एनिलिन, नाइट्रोबेंजीन, ब्रोमोबेंजीन, है ना, ठीक है। ये कुछ मैंने एग्जाम्पल से भी आपको बताया था। और फिर मैंने आपको ये बताया था कि नंबरिंग आप कैसे कैसे करोगे। लोएस्ट लोकेंट रूल लगाना है, ऐसे वाला, कम नंबर मिलना चाहिए ब्रांच को, है ना। और यहां पर ध्यान देना, इसको हम कई नाम लिख सकते हैं, लेकिन जो एनसीईआरटी में दिया मैंने आपके सामने वही लिखा है, ठीक है। इसके भी आप अलग-अलग तरीके से नाम लिख सकते हो, तीनों को प्रीफिक्स मान के लिख सकते हो। ये वाला उन्होंने प्रीफिक्स मान के नहीं लिखा है, उन्होंने इसको किसको, बेंजीन के साथ ओएमई को एनिसोल लेकर लिखा है, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं। आप तीनों को अलग-अलग मान के भी लिख सकते हो, क्लोरो, मिथाइल और मिथॉक्सी को अलग-अलग करके। यहां पर देखो NH2 सफिक्स क्लास का है तो इस पूरे को ही एनिलीन मान लिया, बाकी दोनों ब्रांच बन गई। यहां पर देखो OH सफिक्स क्लास का है तो इस पूरे को ही क्या फिनॉल मान लिया, बाकी CS3 CS3 ब्रांच बन गई। इस तरीके से होता है। फिर मैंने ऑर्थोमेटापैरा की आपको चीजें बताई, बेंजीन पर ग्रुप लगा होता है तो ऑर्थोमेटापैरा होता है। स्ट्रक्चर से, नाम से स्ट्रक्चर लिखना, फंक्शनल ग्रुप वाला, ये जरूर ध्यान रखना, अल्कीन और अल्काइन एफजी होते हैं। फिर हम pankaj sir स्पेशल में चले गए, बहुत धुआंधार सवाल था ये। और फिर आपके लिए ये होमवर्क है, ठीक है। क्या है बेटा ये होमवर्क, ठीक है, बताना इसका आंसर क्या आया, समझ गए कहानी। और लास्ट में हम आपको बोलना चाहते हैं आप यहां तक आए, आपने हमसे पढ़ा और आपको कुछ कुछ चीजें समझ आई होंगी। सारी आई हैं तो बहुत बढ़िया, और कुछ आई हैं तो बहुत बढ़िया, ठीक है। अपन ने पूरी कोशिश करी आपको समझाने की सारी चीजें। Thank you so much. तो अब अपन नेक्स्ट लेक्चर में बाईसाइक्लो, स्पाइरो वगैरह की नेमिंग सीखेंगे, ठीक है। जेईई मेन और नीट के लिए तो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन जीओसी में कई बार कुछ चीजें आ जाती हैं स्पाइरो बाईसाइक्लो से रिलेटेड, तो वो थोड़ा बहुत आइडिया आपको होना चाहिए। और मैं आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी करवाऊंगा नेक्स्ट टर्म पे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो अपने आ चुके हैं जेईई मेन, नीट या जेईई एडवांस में, तो वो भी डिस्कस करेंगे और बाईसाइक्लो स्पाइरो भी पढ़ लेंगे, ठीक है। आपका वैसे एनसीईआरटी में इतना ही नेमिंग वगैरह, मतलब IUPAC एनसीईआरटी की इतनी ही दे रखी है, इससे ज्यादा नहीं दे रखी उन्होंने, है ना, मतलब यही है। और बाकी तो मैंने थोड़ा आपको साइक्लो कंपाउंड में अच्छी अच्छी चीजें और सिखा दी हैं, ठीक है। तो ये पढ़ना है आपको अच्छे तरीके से, आप नोट्स बनाते जाओ बढ़िया तरीके से, ठीक है। चलो मिलते हैं फिर अपन नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए ओके बाय।
पढ़ाई करते रहें, ऑल द वेरी बेस्ट।